ITC share को इस एपिसोड में डिस्कस करेंगे और एफएमसीजी पे हमने कहा था कि मेरा व्यू पर्सनली बुलिश है, तो अगर ऑलरेडी आईटीसी में इन्वेस्टेड हैं तो हम्बल रिक्वेस्ट होगा कि यहाँ से एग्जिट करने की बिल्कुल गलती नहीं करें। ओवरऑल इस स्टॉक में बायर्स कंटिन्यूअसली स्ट्रांग बने हुए हैं और अभी भी इस स्टॉक में डिलीवरी लगभग 50% के आसपास का कंटिन्यूअस डिलीवरी लगभग पिछले दो महीने से आते हुए दिख रहा है। इसका मतलब आप इनडायरेक्टली समझ सकते हैं कि इस स्टॉक में अभी भी एक्युमुलेशन कंटिन्यूअस चलते हुए दिख रहा है। जिस प्रकार से इस स्टॉक के टेक्निकल्स को आप देखेंगे तो आप पाएंगे कि कंटिन्यूअस स्टॉक ने लगभग 15-20 दिन में 20% तक के रिटर्न दिए हैं और कंटिन्यूअस अभी भी ये स्टॉक अपर ट्रेंड में है, जहां मार्केट के अंदर वॉलेटिलिटी है, मार्केट डाउन ट्रेंड है, वहीं ये स्टॉक 2% की तेजी में आज के ट्रेडिंग सेशन में दिखा और श्योरली शॉर्ट टर्म में ये स्टॉक निफ्टी को आउट परफॉर्म करने वाला है और ट्रेंड टोटली विजिबल है इस स्टॉक के अंदर। पर्सनली व्यू है कि इस स्टॉक में फर्स्ट टारगेट 290 300 तक के with in 7 to 10 days में श्योरली दिखने वाला है और सेकेंड टारगेट जो 350 का होगा विद इन टू मंथ से अराउंड थ्री मंथ के आसपास के ड्यूरेशन में 350 प्लस का भी टारगेट आपको श्योरली दिखेगा। तो इस स्टॉक में अर्ली एग्जिट करने की गलती नहीं करें। हर एक डिप इस स्टॉक में एक बाइंग अपॉर्चुनिटी है और 262 के आसपास तक के प्राइस के डिप्स के लिए भी तैयार रहे। अगर ये प्राइस भी मिलता है तो श्योरली इस स्टॉक को एक्युमुलेट करें। काफी लंबे समय से ये स्टॉक कंसोलिडेशन में था, इस समय एक अपर ट्रेंड में है, तो श्योरली ये स्टॉक एक स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड आपको मीडियम टू लॉन्ग टर्म में अगले दो, दो तीन साल यानी अगले टू थ्री ईयर इस स्टॉक के लिए शानदार रहने वाला है।